अब आयोधाय है पहले कीसा क्या फीड हो। पेखिए आयोधह धाम के जो दर्शन जिने होते हैं वो बहुत ही जादा एक पुन्या कमाते हैं तो हमारा जो सबसे बड़ा धाम है जैसे की वर्ल में वैटिकन सीटी का जो महत्तो है वो अब आयोधह धाम का है हमारे लिए बहुत राजनीती हो रही है बहुत तो लोगें जिनको इमाईद मिला है पर वो आने से बना कर रहे हैं I think मैं क्या कहूँ जैसे हमारा सवभागय है कि हमें इस तरह से इश्वर ने श्रीराम ने सदबुद्धी दी है कि हम आएं और उनके दर्शन करें तो कुछ ऐसे भी हैं जिनको दुर्बुद्धी दी है कि वो उनके दर्बार में ना आएं उनको उनके दर्शन ना मिले M.I.M. Chief का कहना है कि अब आपरी मशीद में अब तक जो नमाज होती थी लेकिन मेजॉर्टी वो टिक्टर में यह सब कुछ हो रहा है देखिए जो अब चली गई जो बीत गई सो बात गई अब वो चली गई वो बात सत्य ये है कि जो सनातन है वो सत्य है कई हजार साल पहले यहां पे श्रीराम राज्य था लेकिन राम जो है उनका किरदार उनका चरित्र जो है वो आज भी हर हिंदोस्तानी के दिल में जीवन्त है वो जिन्दा है हर हिंदोस्तानी के दिल में और उनकी परांप्रतिष्ठा हो रही है 22 को तो स्वाहम श्रीराम जो है वो अपने दर्शन देंगे और हमारे मंदिर में हमें ये स़भाग्य होगा कि राम मंदिर में आके वो विराजेंगे और फिर से राम राजə पुनर निर् भी मिलेगी कि वो आएंगे धन्य वाजाए शिरा